Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं और उस रिलेशनशिप में आपको ये समझ ही नहीं आ रहा है कि रिलेशनशिप क्यों खराब हुआ, किसकी गलती है, क्या ऐसा हो गया जो आप लोग खुली आंखों से भी नहीं देख पाए, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है कि Iss Rishte Mei Kiski Aur Kya Galti Hai. आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीजों को लेकर क्लैरिटी मिलेगी। बहुत सारे सवाल हैं आपके मन में, मैं जानती हूँ, उन सवालों के जवाब आपको आज की रीडिंग से मिलेंगे, तो रीडिंग को बड़े ध्यान से जरूर सुनिएगा। आज की रीडिंग एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, बहुत सारी एनर्जीज निकल कर आएंगी। जो भी एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट करेंगी आप उन्हीं एनर्जीज को पिक कीजिएगा, बाकी एनर्जीज आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं या फिर किसी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में हैं, आज की रीडिंग डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट होगी। आज की रीडिंग में मैं किसी भी पर्टिकुलर ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूंगी क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। ओके, सो पहले डेक से जो कार्ड्स निकल कर आए हैं वो है द डेविल का कार्ड है, नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है, थ्री ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड है, जस्टिस का कार्ड है and bottom of the deck पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। इस डेक से जो कार्ड्स निकल कर आए हैं वो है सेवन ऑफ वैंड्स का कार्ड है, फाइव ऑफ कॉइन्स का कार्ड है, the next is six of wands का कार्ड है, the next card is four of swords का कार्ड है, the next is the tower का कार्ड है and bottom of the deck पर नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है। आप में से अगर मैं ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट लोगों से ये चीज पूछूं ना कि आपके रिश्ते में एग्जैक्टली क्या हुआ, तो नाइन्टी के नाइन्टी परसेंट लोग मुझे ये बात कहेंगे कि मैम क्या हुआ हमें भी समझ नहीं आया। हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट लोगों को पता ही नहीं है कि ये ट्रांसफॉर्मेशन इस रिश्ते में क्यों हुई है। ठीक है, आपके पार्टनर आपकी बात बहुत लंबे टाइम से सुन नहीं रहे हैं। जब आपके इस रिश्ते में थोड़ी बहुत गड़बड़ होनी शुरू हुई तो आपने चीजों को थोड़ा सा इस तरह से लिया कि हर रिलेशनशिप में थोड़ी बहुत ऊंच नीच चलती है। आपको अपने पार्टनर का जो चेंजिंग बिहेवियर है वो समझ नहीं आया।
तो यहाँ पर मैं ये चीज नहीं कहूंगी कि इसमें आपकी गलती है। आप दोनों के बीच में जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसका डिफरेंस बहुत पहले शुरू हो चुका था। आप दोनों का नजरिया एक दूसरे से मैच होना बंद हो गया था। आप शायद किसी और लहजे से बात करते थे, आपके पार्टनर उसको समझते किसी और तरीके से थे, जिसकी वजह से ना आपको ये फील होने लगा था कि आपके पार्टनर ने आपको समझना ही बंद कर दिया। आपके पार्टनर के साथ आपके कुछ मनमुटाव चल रहे थे। कईयों के केस में ये बहुत ही वोकलाइज तरीके से लड़ाई हुई होगी, कईयों के केस में कोल्ड वॉर की तरह की सिचुएशन रही होगी, जहां पर आप एक्सपेक्ट कर रहे थे आपके पार्टनर से कि वो आपकी बात को सुनेंगे, लेकिन आपके पार्टनर ने नहीं सुना। आप दोनों का ओपिनियन एकदम से डिफरेंट हो गया, ठीक है। वो एक ऐसा पॉइंट था जहां पर आपका रिश्ता स्प्लिट हो रहा था, लेकिन आपको ऐसा लगा कि उनके अराउंड कुछ ऐसे हालात हैं, शायद उनके करियर की एनर्जीज ऐसी होंगी या फिर उनके अराउंड वो किसी चीज से परेशान होंगे, इस वजह से आपसे इस तरह से बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आपने जो कुछ सोचा वो एक नॉर्मल सोच के अकॉर्डिंग बिल्कुल ठीक था, आपने इसमें कोई गलती नहीं की है, लेकिन आपके पार्टनर की जिंदगी में एग्जैक्टली क्या चल रहा है वो चीज आपके पार्टनर ने आपसे शेयर नहीं की, क्योंकि आपके पार्टनर को ऐसा फील हो रहा था कि वो चीजों को अपने आप मैनेज कर लेंगे, ठीक है। आपके पार्टनर जो है वो अपने विजडम के ऊपर बहुत ज्यादा रिलाई करते आए हैं। उन्हें ऐसा लग रहा था कि जीवन में जो उतार चढ़ाव चल रहे हैं उन्हें वो अपने तरीकों से ठीक कर सकते हैं और आने वाले वक्त में चीजें इतनी वर्स नहीं हो सकती हैं, ठीक है। इस रिश्ते का भी उन्होंने यही सोचा कि उतार चढ़ाव का फेस है, चीजें बेटर हो जाएंगी। उन्होंने अपने करियर के ऊपर फोकस करने की कोशिश की, उन्होंने उन चीजों के ऊपर ज्यादा ध्यान दिया जो चीजें आप दोनों को एक दूसरे से अलग कर रही थी, ठीक है। आपके पार्टनर को एग्जैक्टली नहीं पता था कि यहाँ पर आप दोनों का सेपरेशन वाला पॉइंट आ गया, जैसे आपको नहीं पता था ना, वैसे ही आपके पार्टनर को नहीं पता था, ठीक है। आपके साथ इनजस्टिस हुआ है, मैं इस बात को बहुत क्लियरली समझती भी हूँ और एनर्जी भी बिल्कुल निकल कर आई है कि आपके पार्टनर ने आपके साथ अन्याय किया, क्योंकि आपको तो किसी सिचुएशन के बारे में कोई उतनी खास जानकारी ही नहीं थी। जो कुछ भी हुआ आपके लिए तो बहुत सडन सा चेंज था, ठीक है। और आप उस चेंज को अपनी लाइफ के अंदर ना तो पहले कभी विटनेस करना चाहते थे और जो कुछ अब हो रहा है वो आप वैसे भी नहीं चाहते, ठीक है। लेकिन आपके पार्टनर ने जो इनजस्टिस आपके साथ किया है उसकी रियलाइजेशन अब आपके पार्टनर को हो रही है। वो आपसे ये चीजें कह नहीं रहे हैं, लेकिन आपके पार्टनर उन चीजों को फील कर रहे हैं। मैं चाहे जितना मर्जी फोकस देकर आपको इस बात पर कन्विंस करने की कोशिश करूं, लेकिन आप कन्विंस नहीं होंगे, क्योंकि अब ना आप अपने पार्टनर पर भरोसा नहीं करते। आपके बहुत सारे ट्रस्ट इश्यूज आपके पार्टनर के साथ डेवलप हो गए हैं। और क्यों ना डेवलप हो, आपके पार्टनर ने ऐसा क्या किया है जिस पर आप विश्वास कर सकें? आपके पार्टनर ने तो आपका विश्वास तोड़ा ही है। आप अपने पार्टनर पर अब चाह कर भी यकीन नहीं कर पा रहे हैं। चाहते तो हैं आप कि आपके पार्टनर आपके जीवन में वापस आ जाए, चीजें आप दोनों की लाइफ के अंदर बहुत ज्यादा बेटर हो जाए, वो आपसे सॉरी कहें, उन्होंने जो कुछ किया है उन चीजों को वो रिवर्स करें, लेकिन ट्रस्ट इश्यूज भी हैं आपको। अकेले में खुद से पूछिएगा, क्या आप अपने पार्टनर को ऐसे ही अपना लेंगे? आपके पार्टनर आकर आपको सॉरी कहें, आपके किसी सवाल का जवाब आपको ना दे, आपको अपने पार्टनर की लाइफ को लेकर क्लैरिटी ना हो, तो क्या आप अपने पार्टनर को अपना लेंगे? जवाब ना ही आएगा, क्योंकि अब आपको बिल्कुल पक्के होकर आगे की ओर बढ़ना है। मतलब ऐसा नहीं है कि आप अपने आप को एक ऑप्शन की तरह अपने पार्टनर को ट्रीट नहीं करने देंगे। ये चीज है अब आपके अंदर, ठीक है। तो ये कोई गलती वाली बात नहीं है आपकी, क्योंकि जिसका भरोसा टूटता है वही जानता है कि उसकी तकलीफ क्या होती है, ठीक है। आपने अपने पार्टनर को बहुत सारी चीजें समझाने की कोशिश की। जब आपको रियलाइज हुआ ना कि चीजें तो आपके हाथ से फिसल रही हैं, आपके पार्टनर के हाथ से फिसल रही हैं, उस टाइम पर आपने जानने की कोशिश की कि एग्जैक्टली सिचुएशन क्या चल रही है। उस टाइम पर आपको थोड़े बहुत हिंट्स मिले, आपको उनकी लाइफ के बारे में कुछ क्लैरिटी मिली और आपने अपने पार्टनर को उस सिचुएशन के बारे में समझाने की पूरी कोशिश की। आपके पार्टनर ने आपकी एक बात नहीं सुनी। आपने अपने प्यार की कस्में दी अपने पार्टनर को, आपने अपने पार्टनर को बताया कि उनके अंदर एक अलग सी ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, लेकिन आपके पार्टनर ने आप ही के ऊपर सिर्फ विश्वास नहीं किया। ये आपके पार्टनर की सबसे बड़ी गलती रही। अगर उस मोमेंट पर आपके पार्टनर थोड़ा सा भी आपके बातों पर ध्यान देते तो शायद चीजें इतनी वर्स ना होती, ठीक है। आपके पार्टनर ना पहले बहुत ही ज्यादा फ्री थे अपनी लाइफ में, लिमिटेड एनर्जीज में ऑपरेट करना उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं था। आपके जो पार्टनर हैं उन्हें हमेशा से अपने रूल्स बनाने में मजा आता था। अब आपके पार्टनर को दुनिया से बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है, उन्हें सबको साथ लेकर चलना है, दुनिया उनके बारे में क्या सोचती है, ये चीज आपके पार्टनर को बहुत ज्यादा इफेक्ट करती है। आपके पार्टनर अपनी लाइफ में अब इस प्रेशर में जी रहे हैं कि लोग क्या कहेंगे, दुनिया क्या कहेगी, समाज क्या कहेगा, और ये आपके पार्टनर की एक नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन है। आपके पार्टनर के अराउंड कुछ ऐसे लोग हैं जो उनके ऊपर प्रेशर भी डेवलप कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस एनर्जी पर तो आपके पार्टनर का कंट्रोल ही नहीं है। ये एनर्जी कहाँ से डेवलप हुई है उन्हें इस बात की भनक भी नहीं है। आपके पार्टनर नहीं समझ पा रहे हैं कि इस तरह का परिवर्तन उनके अंदर हुआ है।
The other thing is that कि आपके पार्टनर ना अब बहुत ज्यादा इंट्रोवर्ट हो गए हैं। पहले वो अपने लिए स्टैंड लेना जानते थे, अपनी विजडम का इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब आपके पार्टनर अपनी बातों को सिर्फ अपने तक रखते हैं। वो उन बातों को किसी के सामने क्लियरली एक्सप्रेस तक नहीं कर पाते। आपके पार्टनर के अराउंड जो लोग हैं उन्हें ऐसा लगता है कि वो लोग उन्हें नहीं समझते हैं, तो आपके पार्टनर अपने आप को एक्सप्रेस करना भी जरूरी नहीं समझते हैं और धीरे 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 ना वो अपने विजडम को खुद दबाते चले जा रहे हैं। आपके जो पार्टनर हैं अब हेल्थ वाइज भी बहुत ज्यादा एक सफरिंग मोड पर है। आपके पार्टनर की हेल्थ कोई खास अच्छी नहीं है। आपके पार्टनर बहुत ज्यादा डाउन महसूस करते हैं, ठीक है, उन्हें इरिटेशन होती है, फ्रस्ट्रेशन होती है, उनकी लाइफ के अंदर जो कुछ चल रहा है उसे ना समझने की जो एक नाकामी है वो उन्हें बहुत ज्यादा परेशान करती है। आपके पार्टनर अकेले में ना खुद ही सवाल करते रहते हैं और खुद ही उन सवालों का जवाब देते रहते हैं। यहाँ पर आपके पार्टनर से गड़बड़ ये हो रही है कि उन्हें ठीक है चीजें रियलाइज हुई हैं, लेकिन उन्हें थोड़ा सा विश्वास आपके ऊपर करना चाहिए। आपके पार्टनर को आपको बताना चाहिए कि उनकी लाइफ के अंदर क्या हो रहा है। अब जैसे मैंने आपको कहा ऐसे ही आपके दिमाग में भी आता होगा कि हमारे पार्टनर को हमें बताना चाहिए ना कि क्या हो रहा है, तो हम उनका साथ देंगे। आपके पार्टनर ये चीज आपको नहीं बता सकते हैं। ये जो आपकी लाइफ के अंदर हुआ है ना, ये जो आपके साथ इनजस्टिस हुआ है, ये जो आप दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट हो गया है, इसके पीछे एक थर्ड पार्टी एनर्जी एग्जिस्ट कर रही है जो आपके पार्टनर को कठपुतले की तरह नचा रही है। अब अगर आपके पार्टनर अपनी मर्जी से इस थर्ड पार्टी के साथ आगे बढ़ रहे होते तो डेफिनेटली इस थर्ड पार्टी को आपके पार्टनर को इस तरह से एनर्जी के टर्म्स में कैप्चर करने की जरूरत नहीं थी। आपके पार्टनर ने एक वक्त पर इस थर्ड पार्टी को बहुत ज्यादा रिटेलिएट किया है, जिसकी वजह से ये थर्ड पार्टी ने चिढ़कर आपके पार्टनर की एनर्जीज को इस तरह से कैप्चर किया। आपके पार्टनर जो आज भी आपको लेकर बहुत ज्यादा इमोशनल है, जो आज भी आपके साथ अपने रिश्ते को बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं, उनके इमोशंस को इस थर्ड पार्टी ने दबाने का पूरा प्रयास किया है। आप दोनों के बीच में एक बहुत स्ट्रॉन्ग टावर मूवमेंट आया और अभी तक वो टावर मूवमेंट अलग-अलग फेजेस में आपकी लाइफ में चल रहा है। कभी ये रिश्ता स्ट्रांग होता है, थोड़ा सा वो किला बनता है, फिर दोबारा से टावर मूवमेंट आ जाता है जब आप दोनों के सपने बिखरने शुरू हो जाते हैं। इसके पीछे थर्ड पार्टी एनर्जी है जो आपके पार्टनर के एक्शंस को कंट्रोल कर रही है। अब आप ये सोचेंगे कि किसी के एक्शन को इस तरह से कैसे कंट्रोल किया जाता है। जब किसी की एनर्जी पर अपना कंट्रोल बनाया जाए ना अपने गलत एक्शंस की वजह से, ठीक है, चाहे वो डार्क एनर्जी का इफेक्ट हो, चाहे वो स्पेल वर्क हो, तब ये कंट्रोल ऑटोमेटिकली डेवलप हो जाता है, ठीक है।
आपके पार्टनर आज के टाइम पर एक पेनफुल सिचुएशन में है, नो डाउट आप भी एक बहुत ही ज्यादा पेनफुल सिचुएशन से गुजर रहे हैं। आपकी लाइफ के अंदर भी चीजें कुछ खास अच्छी नहीं चल रही हैं। आप अपने पार्टनर का इंतजार कर रहे हैं, आपके पार्टनर ने आपको धोखा दिया ऐसा आपको महसूस हो रहा है। पेन आपकी भी कम नहीं है, लेकिन आपके पार्टनर भी एक बहुत बड़ी पेन से गुजर रहे हैं। तो यहाँ पर जितने भी एक्शंस आज के टाइम पर आपके पार्टनर ले रहे हैं वो किसी ना किसी मजबूरी में आकर ले रहे हैं, ठीक है। आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी को मौका क्यों दिया, ये भी सवाल आपके मन में होगा। आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी को एंटरटेन क्यों किया, ये भी सवाल आपके मन में होगा। एक्चुअली आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी को अगर एंटरटेन किया होता तो इतने एक्शंस इस थर्ड पार्टी को लेने की जरूरत नहीं थी। आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी को एंटरटेन करने से मना ही तो कर दिया, तभी तो इस थर्ड पार्टी ने अपना कंट्रोल इस तरह से बनाया। और आपके पार्टनर से सबसे बड़ी गलती ये हुई है कि उनकी लाइफ के अंदर जो कुछ भी चल रहा था उन्होंने क्लियरली आपसे शेयर नहीं किया। आपके पार्टनर की आज भी ये चाहत है कि वो अपना जो इमोशनल साइड है वो आपके सामने दिखाना चाहते हैं, आपको बहुत सारी चीजें बताना चाहते हैं, वो किस बुरे हालातों से गुजर रहे हैं वो आपके सामने कहना चाहते हैं। और जो उन्हें कंफर्टेबल जोन महसूस होता है ना अपनी जिंदगी में, वो सिर्फ और सिर्फ आपके साथ महसूस होता है, ठीक है। तो आपके पार्टनर की पेन की सिचुएशन ये है कि जो सबसे बड़ी ब्लेसिंग यानी कि आप, ईश्वर ने उनकी लाइफ में दी, आपके पार्टनर ने उस ब्लेसिंग को खुद अपनी लाइफ से धकेल दिया, ठीक है। आप आज के टाइम पर बहुत सफरिंग स्टेट में हैं, सेम सिचुएशन आपके पार्टनर की भी है। तो यहाँ पर गलती डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इस थर्ड पार्टी की है, लेकिन सारी चीज में जो जिम्मेवार नजर आ रहे हैं आपको वो आपके पार्टनर नजर आ रहे हैं, और आपके पार्टनर ही आपको गलत नजर आने चाहिए, ये ये थर्ड पार्टी चाहती है और वही सब कुछ तो हो रहा है, ठीक है। आप अपने पार्टनर को हर तरह से गलत समझते जा रहे हैं। आपको ऐसा बिल्कुल नहीं लगता है कि आपके पार्टनर की कोई गलती नहीं है। मैं ये नहीं कहूंगी कि आपके पार्टनर की कोई गलती नहीं है, इनिशियल फेज में आपके पार्टनर ने गलती की, आपके साथ अपनी चीजों को शेयर नहीं किया, लेकिन उनके लिए वो चीजें थोड़ी कैजुअल थी, उनको ऐसा लग रहा था कि उन चीजों को वो बहुत आसानी से हैंडल कर सकते हैं, लेकिन वो हैंडल नहीं कर पाए। ये प्रॉब्लम इतनी ज्यादा इसी वजह से बढ़ी है। ओके, सो यहाँ पर मुझे आपके पार्टनर की एनर्जीज में बहुत सारी ब्लॉकेजेस नजर आ रही हैं जो इस थर्ड पार्टी द्वारा आपके पार्टनर की एनर्जीज पर लगाई गई हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये जो भी पेनफुल सिचुएशन है आप दोनों की वो एंड हो जाए, और आपका रिलेशनशिप एक नई डायरेक्शन में आगे बढ़े, आप अपने रिश्ते की एक नई शुरुआत करें, तो उसके लिए आपको अपने पार्टनर के लिए एक रीडिंग लेनी चाहिए। रीडिंग में आप अपने पार्टनर की ब्लॉकेजेस को जानिए, अकॉर्डिंगली आप अपने पार्टनर के लिए कोई हीलिंग का प्रोसेस या फिर कोई रेमेडी गो थ्रू कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ ये रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू आप ये रीडिंग बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। आप मुझे डायरेक्ट कॉल नहीं करेंगे, आप मुझे व्हाट्सएप पर या मेल पर मैसेज ही ड्रॉप करेंगे, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। डायरेक्ट कॉल पिक कर पाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। और अगर आप ये देखना चाहते हैं कि हीलिंग रिजल्ट किस तरह से देती है तो आप कम्युनिटी टैब पर जाकर चेक कर सकते हैं। ओके, सो आइए अब हम जानते हैं कि Iss Rishte Mei Kiski Aur Kya Galti है। इस डेक से जानते हैं कि Iss Rishte Mei Kiski Aur Kya Galti है। आइए जानते हैं Iss Rishte Mei Kiski Aur Kya Galti है। तो पहला कार्ड है कंपैरिजन का कार्ड है। द नेक्स्ट कार्ड है सॉरो का कार्ड है। The next card is the lovers का कार्ड है। The next card is flowering का कार्ड है। The next card is courage का कार्ड है। And bottom of the deck पर द मास्टर का कार्ड है। देखिए, आपके इस रिलेशनशिप में आपके पार्टनर के पास इस वक्त पर हिम्मत नहीं है और इसे आप अपने पार्टनर की सबसे बड़ी गलती मान रहे हैं। जो इंसान आपके लिए या अपने इस रिश्ते के लिए हिम्मत दिखाकर स्टैंड नहीं ले सकता वो आपकी नजरों में गलत है। लेकिन आपके पार्टनर का वो करेज कहाँ गया, कभी ये चीज सोची है आपने? आपके पार्टनर जो आपके साथ इतने बड़े-बड़े प्रॉमिसेस किया करते थे, इतने बड़े-बड़े आपको दावे किया करते थे कि आपकी लाइफ के अंदर वो ये कर देंगे, वो कर देंगे, आज के टाइम पर उनकी हिम्मत क्यों नहीं हो रही है कोई स्टेप लेने की? आपके पार्टनर की इस करेज की एनर्जीज को इस थर्ड पार्टी ने पूरी तरह से डिमोलिश कर दिया है। आपके पार्टनर जो है वो अपनी हिम्मत हारते चले जा रहे हैं। तो इसमें गलती आपके पार्टनर की नहीं है, इस थर्ड पार्टी की है। The other thing is that इस टाइम पर ना ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के साथ बहुत ही ज्यादा अबंडेंस की एनर्जीज में है। इस थर्ड पार्टी को इसके जीवन में वो सब कुछ मिल रहा है जो ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर से चाह रही थी, ठीक है। तो आपके जो पार्टनर हैं वो इस थर्ड पार्टी की विशेस को अपने मन से फुलफिल नहीं कर रहे हैं। वो ऐसे हालातों में फंस जाते हैं जहां पर उन्हें इस थर्ड पार्टी के डिजायर्स को पूरा करना पड़ता है और आपकी नजरों के सामने आपके पार्टनर गलत बनते चले जा रहे हैं। जब तक ये थर्ड पार्टी इस तरह की अबंडेंस की एनर्जीज में रहेगी, प्रॉस्पेरिटी की एनर्जीज में रहेगी, तब तक आपके इस रिलेशनशिप में कोई भी पॉजिटिव मूव हो ही नहीं सकता है। तो यहाँ पर थर्ड पार्टी एलिमिनेशन बहुत जरूरी है।
अगर आपके पार्टनर को आपको धोखा ही देना होता तो उन्हें अब आपके प्यार की रियलाइजेशन क्यों हो रही है? क्यों सोचते हैं आपके पार्टनर आपके बारे में? आपके पार्टनर तो अब आपको इस थर्ड पार्टी के साथ कंपेयर करते हैं, अपनी जिंदगी को कंपेयर करते हैं कि जब वो आपके साथ थे तो उनकी जिंदगी किस तरह की थी, आज वो इस थर्ड पार्टी के साथ है तो उनकी जिंदगी किस तरह की है। आपके पार्टनर की ग्रोथ खत्म हो गई है, आपके पार्टनर बिल्कुल भी अपनी लाइफ में वर्सेटाइल नहीं रहे, उन्हें सिचुएशंस के आगे झुकना पड़ता है। ये सारी चीजें अब आपके पार्टनर को रियलाइज हो रही हैं। तो अगर आपके पार्टनर ने ही हंड्रेड परसेंट गलती की है तो आपके पार्टनर आज के टाइम पर उस गलती पर पछतावा क्यों कर रहे हैं? आपके पार्टनर को तो ये थर्ड पार्टी भी एहसास दिला रही है कि आपके पार्टनर ने ही गलती की है। आपके पार्टनर को उस टाइम पर सही स्टैंड लेना चाहिए था। अब आपके पार्टनर आपकी जिंदगी में वापस नहीं आ सकता है क्योंकि आप उनके ऊपर ट्रस्ट नहीं करते हैं। आप जो गिल्ट का एहसास अपने पार्टनर को दिलाना चाहते हैं ना, वो तो ये गिल्ट का एहसास ये थर्ड पार्टी भी उन्हें दिला रही है। इसी वजह से तो आपके पार्टनर अपने ही एक मायाजाल में फंसकर रह गए हैं। आपके पार्टनर को समझ ही नहीं आ रहा है कि वो अब अपनी इस गलती का पश्चाताप किस तरह से करें। वो आपके सामने आ नहीं सकते, वो आप, आपको सॉरी नहीं कह सकते हैं क्योंकि उनके पास आपके सवालों के जवाब नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर अपने पार्टनर को कर्स करना बंद कीजिए। आज के टाइम पर अगर अकेले आप हैं तो आपके पार्टनर भी अकेले ही हैं, चाहे उनके साथ ये थर्ड पार्टी एनर्जी है, लेकिन फिर भी आपके पार्टनर अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा अकेलापन महसूस कर रहे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि जिंदगी बोझ बन गई है उनके लिए। ठीक है, प्यार की जो जिंदगी होती है, जो हम लव लाइफ की बात करते हैं, वो स्फीयर तो अलग है, उन्हें तो ब्लॉकेजेस अपने डिफरेंट स्फीयर्स में एक्सपीरियंस करनी पड़ रही है। तो यहाँ पर गलती सिर्फ आपके पार्टनर की किस तरह से हो सकती है, आपके पार्टनर की क्या गलती है उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पर इस थर्ड पार्टी की गलती है जो आप दोनों के बीच में एक एनर्जी गैप क्रिएट कर रही है। दूसरी बात, आपकी लव लाइफ का ये एक साइकिल है जो कि एक कार्मिक साइकिल है। यूनिवर्स की तरफ से ये कार्मिक साइकिल आप दोनों को विटनेस करना था। आपको ऐसा लग रहा है कि ये कार्मिक साइकिल आपका फेट बन गया है, ये आपका फेट नहीं है। इस कार्मिक साइकिल को न्यूट्रलाइज करना है। आप में से बहुत सारे लोग इस चीज को नहीं समझते हैं। जब आपको ये समझ आ गया ना कि ये कार्मिक साइकिल हमें ही ओवरकम करना है, तो आपके इस रिलेशनशिप की जो भी मुसीबतें हैं वो अपने आप कम हो जाएंगी। ओके, सो I hope आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीजों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching, see you soon.